आपका सवाल नंबर आठ है और सवाल नंबर आठ में यहाँ पर आपको तीन सवाल मिलेंगे ए बी सी करके। तो यहाँ पर पहला नंबर है सिद्ध करना आपको कि बिंदु जिनके स्थिति सदिश यहाँ पर ये दिए गए हैं ये तीनों, आपको क्या करना है, इनको दिखाना है कि ये समरेख है, ठीक। इस चीज़ को आनी सिद्ध करना है, ठीक। देखो समरेख होने का आ, कर, मतलब कैसे सिद्ध किया जाता है इस चीज़ को आ, ये मतलब एक सवाल पढ़ लीजिए फिर उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा, ठीक, कैसे आपको सिद्ध करना है। देखो जब भी आपको इससे मिले ऐसे सवाल जब मिले हैं तो आपको क्या करना है, इसको ए मान लेना है, इसको बी मान लेना है, इसको सी मान लेना है, ठीक। मानने के बाद चलो हम यहाँ पर मान लेते हैं माना, ठीक, और यहाँ पर आ, मान लेंगे इसको वेक्टर ए बराबर मान लेंगे, यहाँ पर हो जाएगा minus two i cap plus में थ्री जे कैप हो जाएगा, ठीक। और वेक्टर बी बराबर जो हमारा हो जाएगा वो आई कैप हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा टू जे कैप हो जाएगा और प्लस में थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद इसको वेक्टर सी के बराबर मान लेते हैं, सात आई कैप हो जाएगा प्लस में नौ के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, हम लोगों को यहाँ पर रेखा का सदिश समीकरण निकाल लेना, ठीक। तो यहाँ पर रेखा का सदिश समीकरण निकाल लेना, ठीक, सदिश समीकरण यहाँ पर जब निकाल लेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, वेक्टर आर बराबर में वेक्टर ए प्लस में T vector V, vector V minus में वेक्टर ए, ठीक। तो ऐसे ये वाला सूत्र आपको यूज करना है। और उसके बाद भी क्या करना है आपको, क्यों क्यों मतलब ये सूत्र यूज करेंगे, क्योंकि देखो समरेख का मतलब क्या होता है, समरेख, तो समरेख का मतलब होता है सम मतलब समान, रेख मतलब रेखा, जो एक ही रेखा में हो उनको समरेख बोलते हैं। तो समरेख का मतलब होता है आपको ये सिद्ध करना है कि ये और ये, ये तीनों जो बिंदु हैं वो एक ही रेखा में है, ये चीज आपको सिद्ध करना है, ठीक। तो यहाँ पर एक बिंदु ये हो गया, एक बिंदु ये हो गया, एक बिंदु ये हो गया, ठीक। तो ये मान लो एक रेखा है, मतलब ये एक ही रेखा में ऐसे हैं, इसलिए आपको सिद्ध करना है, ठीक। अब देखो आपको बताया था कि दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का यही तो था समीकरण, ठीक। तो ये देखो एक बिंदु हो गया, एक बिंदु हो गया, तो इन दोनों बिंदुओं से होकर जा रहा है, इसलिए आपको या आपको ये सूत्र यूज करना है, ठीक। तो दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का सूत्र क्या होता है, यही तो होता है। और उसके बाद आ, यहाँ पर आपको तीसरा बिंदु ये मिल जाएगा, ठीक। अब इस बिंदु को अभी आपको आ, कैसे सॉल्व करना आगे भी हम आपको बता रहे हैं। तो इन दोनों मतलब इन दोनों बिंदुओं से होकर जा रहा है, इसलिए ये सूत्र यूज करते हैं। अभी आगे ये जो आपका सी वाला बिंदु है, ये भी आपको जो सी वाला बिंदु है आपको इस आर के बराबर कर देना, ठीक। बराबर करने के बाद फिर वहाँ पर आपका आ, मतलब कि अगर तीनों का वैल्यू सेम आ जाए, यहाँ पर टी का वैल्यू निकालना है, ठीक, और यहाँ पर तीन टी आपको मिलेंगे, तीनों टी का वैल्यू अगर आपको सेम मिल जाए तो इसका मतलब ये समरेख है, ठीक। तो अभी देखो ये सूत्र क्यों यूज किया मैंने आपको बता दिया ना। देखो अब संरेख सिद्ध कैसे करना है, देखो वेक्टर आर जो है, वेक्टर आर के बराबर यहाँ पर रखना है ए का वैल्यू, ठीक। तो हो जाएगा माइनस टू आई कैप हो जाएगा, प्लस में थ्री जे कैप हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा, और प्लस में ये हो जाएगा टी और बी, बी कितना है आपका, ये है आई कैप प्लस में टू जे कैप और प्लस में थ्री के कैप, ठीक, और माइनस में ए, इसके चिन्ह बदल जाएंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा minus minus plus two i cap हो जाएगा, माइनस का थ्री जे कैप हो जाएगा, ठीक। तो ये आपका हो जाएगा अभी यहाँ पर वेक्टर आर बराबर में minus two i cap plus में थ्री जे कैप हो जाएगा और प्लस में, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो दो दो एक कितना हो जाएगा तीन, तीन, और यहाँ पर हो जाएगा देखो ये हो जाएगा आपका दो एक तीन और टी से गुणा करेंगे तो हो जाएगा थ्री टी आई हो जाएगा, ठीक। समझ रहे हो ना यहाँ पर क्या हो रहा है। और यहाँ पर तीन और ये दो है और तीन, तीन में से इसको घटाएंगे तो ये बचेगा आपका माइनस का जे, और यहाँ पर टी से गुणा करेंगे तो टी जे कैप हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा प्लस का थ्री टी के कैप हो जाएगा, ठीक। अब आपको क्या करना है, ये जो आर है ना, इस आर को इस सी के बराबर कर देना, क्योंकि ये भी इसी, आ, इसी रेखा में है, ठीक। तो इसको क्या करना आपको, इस सी के, इस मतलब आर के स्थान पर आपको ये सी कर देना है, ठीक। मतलब यहाँ पर ये जो वैल्यू दिया गया है, इस सी के वैल्यू को आपको आर के स्थान पर रख देना है, ठीक। अब देखो आपको मतलब सदिश रेखा का सदिश समीकरण निकालकर आपको उसको समीकरण एक मान लेना है। उसके बाद आपको लिखना है चूंकि बिंदु ए बी सी यानी तीनों बिंदु जो है वो क्या है, संरेख है, इसलिए बिंदु सी जो होगा वो आपका समीकरण एक को संतुष्ट करेगा। संतुष्ट करने का मतलब है कि आपको आर के स्थान पर सी का वैल्यू रख देना है, ठीक। रखेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखो सी का जो वैल्यू था वो आपका यहाँ पर था सेवन आई कैप और प्लस में नौ के कैप है, ठीक, आ, इतना था, ठीक। अब यहाँ पर हम लोग रखेंगे आ, इस आर के स्थान पर, तो यहाँ पर हो जाएगा सात आई कैप और प्लस में नौ के कैप हो जाएगा बराबर में। इधर देखो ये आई कैप है और ये आई कैप है, तो दोनों में आई कैप मिल रहा तो कामा ले लो, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस दो और प्लस में हो जाएगा थ्री टी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में, और यहाँ पर ये आपका जे कैप और ये आपका जे कैप, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग जे कैप कामा ले लेंगे, तो यहाँ पर बचेगा तीन माइनस में टी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर आपका के कैप कामा हो जाएगा, ठीक, और यहाँ पर हो जाएगा थ्री टी हो जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, इन दोनों को कंपेयर करना है, ठीक। तो यहाँ पर आई कैप का गुणांक आई कैप के बराबर हो जाएगा, यानी सात के बराबर में हो जाएगा माइनस दो प्लस में थ्री टी हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद थ्री टी माइनस मतलब इसका गुणांक इसके बराबर, ठीक, इधर कुछ भी नहीं है तो जीरो लिख दो, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा आपका थ्री टी हो जाएगा और बराबर में इधर हो जाएगा आपका नौ, ठीक, मतलब के कैप गुणांक, और इधर कुछ भी अगर जैसे जे कैप नहीं ना तो यहाँ पर आपको जीरो मान लेना, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको इधर भेज देंगे तो कितना हो जाएगा, टी बराबर तीन आ जाएगा, और इसको काटेंगे तो तीन त्रिक का नौ, यानी इधर भी हो जाएगा टी बराबर तीन हो जाएगा, ठीक। और इसको इधर करेंगे तो देखो माइनस में इधर आ जाएगा प्लस में, तो सात दो कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, और बराबर में इधर बचेगा थ्री टी, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, तो यानी टी बराबर कितना हो जाएगा तीन आ जाएगा, ठीक। अब देखो अगर आपको मतलब इत-, इस तरीके से मतलब आर के स्थान पर आपको सी का वैल्यू रख देना है, और यहाँ पर आपको मतलब रखने के बाद अगर यहाँ पर आ, मतलब सी का वैल्यू रखना है और रखने के बाद आपको यहाँ पर तुलना कर लेना है। तुलना करने के बाद ही जो आपको यहाँ पर तीन टी आपको दिखाई देंगे, ठीक। अगर तीनों टी का वैल्यू सेम अगर आपको दिख रहा हो तो इसका मतलब वो संरेख है, और अगर तीनों टी का वैल्यू सेम नहीं है तो वो मतलब संरेख नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पर देखो तीनों टी का वैल्यू सेम है, इसलिए ये क्या है, संरेख है, ठीक। तो आप यहाँ पर लिख भी सकते हो ये चीज़। तो देखो इस तरीके से आपको लिख देना है कि चूंकि तीनों समी मतलब तीनों जो हैं ये समीकरण एक से जो टी का मतलब मान आया है, जो इसका वैल्यू आया है वो सेम है, इसलिए दिए गए जो तीनों बिंदु हैं वो क्या है, संरेख है, ठीक। तो ये आपका प्रूव्ड हो जाएगा, इसी को मतलब आपको सिद्ध करना था कि संरेख है, तो ये आपका संरेख हो गया। आई होप आप समझ गए होंगे। इसी तरीके से आपको संरेख मतलब सिद्ध करना है, ठीक। तो चलिए फिर अगला सवाल देखते हैं। तो देखो ये आपका सवाल नंबर आठ का बी नंबर है। दर्शाइए कि बिंदु, दर्शाइए मतलब सिद्ध करना आपको कि ये जो तीनों बिंदु हैं, ये जो तीन बिंदु दिए गए हैं ये संरेख हैं, ये चीज हमें सिद्ध करना है, ठीक। तो हम लोग इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं, और इसका जब हम लोग स्थिति सदिश निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा, इसके पीछे आई कैप जोड़ दो, इसके पीछे जे कैप, इसके पीछे के कैप, ठीक। इसी तरीके से इसमें भी जोड़ देना, ठीक। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए माना, तो इस तरीके से मतलब आपको लिख लेना है कि माना बिंदु ए बी सी जो है मतलब जिनके स्थिति सदिश क्रमशः क्या हो जाएंगे, इसके पीछे आप आई कैप मतलब इसको वेक्टर ए के बराबर मान लीजिए, ठीक। पहले इसको ए मानेंगे, इसको बी मानेंगे, इसको सी मानेंगे, तो इसका जो स्थिति सदिश हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वेक्टर ए मान लो, और ये हो जाएगा प्लस में थ्री जे कैप हो जाएगा, और प्लस में यहाँ पर हो जाएगा फोर के कैप हो जाएगा, ठीक। और वेक्टर बी बराबर ये हो जाएगा हमारा माइनस का आई कैप प्लस में टू जे कैप और माइनस का थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद इसको वेक्टर सी बराबर मान लो, प्लस का जे कैप है, माइनस का दस के कैप हो जाएगा, ठीक। तो देखो अब यहाँ पर आपका फार्मूला क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वेक्टर आर बराबर में वेक्टर ए प्लस में T vector B minus vector A हो जाएगा, ठीक। अब आपको यहाँ पर ए बी का वैल्यू रख देना है, ठीक। तो यहाँ पर ये हो जाएगा वेक्टर आर बराबर में वेक्टर ए हमारे पास ये है, ठीक, और प्लस में टी हो जाएगा वेक्टर बी और वेक्टर ए का वैल्यू रखो, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा टू जे कैप हो जाएगा माइनस में थ्री के कैप हो जाएगा माइनस का वेक्टर ए। अब यहाँ पर माइनस लगाए क्योंकि तो यहाँ पर सबके चिन्ह बदल जाएंगे, तो यहाँ पर अब हो जाएगा आपका वेक्टर आर बराबर में और यहाँ पर हो जाएगा आपका टू आई कैप प्लस में थ्री जे कैप हो जाएगा प्लस में फोर के कैप हो जाएगा, ठीक। और प्लस में ये हो जाएगा टी, और यहाँ पर देखो दो में से हम लोग दो और माइनस एक, तो दो एक माइनस एक कितना हो जाएगा तीन आई कैप हो जाएगा, और उसके बाद में तीन में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा माइनस का जे कैप बचेगा, और उसके बाद चार तीन कितना हो जाएगा सात हो जाएगा, ठीक, क्योंकि दोनों माइनस में प्लस हो जाएंगे, ठीक। और अब यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर लिख देना है सबसे पहले, मतलब यहाँ पर आ, वेक्टर आर के स्थान पर आपको सी की यहाँ पर जो वेक्टर सी है उसका वैल्यू आपको रखकर यहाँ पर तुलना कर लेना है, ठीक। मतलब कि अब देखो अब यहाँ पर आपको लिख देना है चूंकि बिंदु ए बी सी जो है ये क्या है संरेख है, इसलिए बिंदु सी जो होगा वो समीकरण एक, इसको आप समीकरण एक मान लीजिए, तो समीकरण एक को संतुष्ट करेगा। संतुष्ट करने का मतलब यहाँ पर रखो इसका वैल्यू और रखने पर अगर सेम आ गया तो यहाँ पर आपका आ, मतलब संरेख हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा, देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लोग सी और सी का वैल्यू क्या है, यहाँ पर वेक्टर सी का जो वैल्यू है वो यहाँ पर दिया गया है माइनस चार आई कैप प्लस में जे कैप माइनस में दस के कैप है, ठीक। तो हम लोग यहाँ पर रखेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस चार आई कैप हो जाएगा और प्लस में जे कैप हो जाएगा और माइनस में दस के कैप हो जाएगा, ठीक, बराबर में ये हो जाएगा दो आई कैप हो जाएगा प्लस में थ्री जे कैप हो जाएगा, ठीक, और प्लस में फोर के कैप हो जाएगा प्लस में इस टी को हम लोग यहाँ गुणा करेंगे तो हो जाएगा माइनस का थ्री टी आई कैप हो जाएगा और इसके बाद इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा टी जे कैप हो जाएगा और उसके बाद इसमें गुणा करेंगे तो हो जाएगा सात टी के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा चार आई कैप हो जाएगा माइनस में जे कैप हो जाएगा माइनस का दस के कैप हो जाएगा बराबर में, देखो ये आई कैप है ये भी आई कैप, दोनों में आई कैप आपका कामा हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा दो और माइनस में थ्री टी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्लस में अब यहाँ पर क्या हो जाएगा जे कैप में, देखो ये हो जाएगा और ये हो जाएगा, तो इसमें जे कैप कामा हो जाएगा तो यहाँ पर तीन बचेगा माइनस टी बचेगा प्लस में, अब यहाँ पर हो जाएगा के कैप, ठीक, तो यहाँ पर ये हो जाएगा और यहाँ पर ये हो जाएगा, तो हो जाएगा चार, मतलब दोनों में कामा हो जाएगा तो चार माइनस में सात टी हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हम लोग तुलना कर लेंगे, जब तुलना करेंगे तो यहाँ पर आई कैप गुणांक यानी आई कैप के बराबर हो जाएगा, आई कैप के गुणांक के बराबर, ठीक, हो जाएगा माइनस चार के बराबर ये हो जाएगा, ठीक, दो माइनस में थ्री टी हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो इसको इधर ले आएंगे तो कितना हो जाएगा, हो जाएगा माइनस चार माइनस दो बराबर माइनस तीन टी हो जाएगा, और इसमें जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा माइनस छः बराबर में माइनस तीन टी हो जाएगा, ठीक, माइनस माइनस प्लस और तीन दूना छः हो जाएगा, ठीक। मतलब यहाँ पर जो टी का वैल्यू आ गया वो कितना आ गया, टी बराबर दो आ गया। और उसके बाद अब हम लोग यहाँ पर तुलना करेंगे तो माइनस एक है इधर इसका गुणांक, ठीक, और इधर कितना है तीन माइनस में टी है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका, मतलब इसको हम लोग सॉरी यहाँ पर ये प्लस में, ठीक, तो ये प्लस में हो जाएगा और इसको इधर ले आएंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक माइनस तीन बराबर माइनस टी हो जाएगा, ठीक। तो इसमें घटाएंगे तो माइनस दो बचेगा बराबर माइनस और माइनस से माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि टी बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा माइनस दस के बराबर हो जाएगा सात माइनस में सेवन टी हो जाएगा, ठीक। और इसको इधर करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस दस माइनस चार बराबर में माइनस सात टी हो जाएगा, और दस चार कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा और माइनस में सात टी हो जाएगा, और यहाँ पर माइनस से माइनस प्लस और सात दूना चौदह हो जाएगा, ठीक। तो टी बराबर दो आ गया। अब देखो तीनों में जो टी का वैल्यू है वो सेम है, इसलिए हम लोग यहाँ पर बोल देंगे कि ये क्या है, संरेख है, ठीक। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए, तो यहाँ पर आप लिख दीजिए कि अतः तीनों समीकरण एक्स जो टी का वैल्यू आया है ये सेम है और इसलिए दिया गया जो बिंदु थे वो क्या है, वो संरेख है, ठीक। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलिए फिर सवाल नंबर सी देखते हैं। तो देखो यहाँ पर आपका सी नंबर सवाल है, यहाँ पर लिखा है कि दर्शाइए कि बिंदु, यहाँ पर तीनों बिंदु दिए गए हैं ये संरेख है, इस चीज को हमें आ, मतलब यहाँ पर सिद्ध करना है, ठीक। तो दर्शाइए मतलब सिद्ध करना है, ठीक। तो देखो यहाँ पर आप इनको मान लीजिए ए और बी और इनको सी बराबर मान लीजिए, ठीक। यहाँ पर आप मान सकते हैं, यहाँ पर आप लिख दीजिए जीरो, चलिए मैं आपको लिख देता हूँ, ठीक। अब यहाँ पर हम लोग इनके स्थिति सदिश लिख देंगे, आ, इनके इनके मतलब कि आ, ये जो ए बी सी है, ठीक, बिंदु ए बी सी जो है, ठीक, के स्थिति सदिश, इनके जो स्थिति सदिश हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा आपका, यानी कि वेक्टर ए, वेक्टर ए बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका जीरो आई कैप माइनस में जे कैप और प्लस में थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। इसी तरीके से ये हो जाएगा आपका वेक्टर बी, या हो जाएगा वेक्टर सी। अब देखो यहाँ पर क्या करना है, मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक। अब यहाँ पर आपको इस सूत्र में रख देना है, तो यहाँ पर हो जाएगा वेक्टर आर बराबर में यहाँ पर वेक्टर ए का वैल्यू क्या है, माइनस का ग्यारह जे कैप है और प्लस में थ्री के कैप है, ठीक। उसके बाद प्लस में टी हो जाएगा और वेक्टर बी, वेक्टर बी बराबर आपके पास है टू आई कैप माइनस में थ्री जे कैप हो जाएगा, माइनस में के कैप हो जाएगा, ठीक। उसके बाद माइनस ए, ए आपके पास ये है तो इन सब का चिन्ह बदल जाएगा तो प्लस का हो जाएगा ग्यारह और माइनस का हो जाएगा थ्री के कैप हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हो जाएगा आपका वेक्टर आर बराबर में माइनस ग्यारह जे कैप प्लस में थ्री के कैप हो जाएगा और प्लस में ये हो जाएगा आपका टी और दो और यहाँ पर है ही नहीं आई वाला, ठीक, तो इसी को लिखने लिखे रहो, ठीक। और उसके बाद तो तीन मतलब ग्यारह में से इसको घटाएंगे तो प्लस का आठ जे कैप बचेगा और उसके बाद माइनस माइनस प्लस तीन एक चार के कैप हो जाएगा, ठीक। और अब यहाँ पर हम लोग लिख देंगे, चूंकि यहाँ पर जो बिंदु ए बी सी है, ठीक, बिंदु ए बी सी जो है ये क्या है, संरेख है। अगर ये संरेख हैं तो इसलिए जो आपका बिंदु सी है, बिंदु सी ये क्या करेगा, समीकरण एक को, आप इसको समीकरण एक मान लीजिए, समीकरण एक को संतुष्ट करेगा, ठीक, संतुष्ट करेगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर ये संतुष्ट करेगा तो यहाँ पर बिंदु सी ये आपका है, ठीक, और इसको हम इस आर के स्थान पर लिख देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा हमारा चार आई कैप हो जाएगा प्लस में पाँच जे कैप हो जाएगा माइनस में पाँच के कैप हो जाएगा, ठीक, बराबर में ये हो जाएगा माइनस का ग्यारह के कैप प्लस का थ्री के कैप और प्लस में ब्रैकेट तोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दो से गुणा करेंगे तो हो जाएगा टू टी आई कैप हो जाएगा और यहाँ पर जब हम लोग आर टी से गुणा करेंगे तो हो जाएगा आठ टी जे कैप हो जाएगा और उसके बाद इसमें जब गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का फोर टी और के कैप हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग यहाँ पर वही करेंगे, कामा ले लेंगे और उसके बाद फिर तुलना कर देंगे, ठीक। ये हो जाएगा चार आई कैप प्लस में और उसके बाद प्लस में फाइव जे कैप है और उसके बाद माइनस में फाइव के कैप, ठीक, बराबर में यहाँ पर आई वाला है ही नहीं, ठीक, तो हो जाएगा टू टी आई कैप हो जाएगा और उसके बाद प्लस में जे कैप ये मिल रहा है और जे कैप ये वाला, ठीक, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का ग्यारह और प्लस में आठ टी हो जाएगा, ठीक, जे कैप हो जाएगा और प्लस में ये हो जाएगा आपका के कैप, ठीक, यहाँ पर हो जाएगा तीन माइनस में फोर टी हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद अब हम लोग यहाँ पर तुलना कर लेंगे, जब तुलना करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार बराबर में टू टी हो जाएगा और उसके बाद इसको इससे गुणा करेंगे तो हो जाएगा टी बराबर में दो आ जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा आपका पाँच बराबर में माइनस का ग्यारह प्लस में आठ टी हो जाएगा, ठीक। और इसको इधर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा प्लस में हो जाएगा तो यानी ग्यारह और पाँच कितना हो जाएगा, सोलह बराबर में आठ टी हो जाएगा, तो आठ दून कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, यानी कि टी बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। और उसके बाद में इधर हो जाएगा आपका माइनस पाँच के बराबर हो जाएगा और इधर हो जाएगा आपका तीन माइनस में फोर टी हो जाएगा, ठीक। इसको हम लोग इधर करेंगे तो ये माइनस में जाएगा, माइनस माइनस चार कितना हो जाएगा, पाँच तीन आठ हो जाएगा, ठीक, बराबर में माइनस चार टी हो जाएगा। इससे इसको काटेंगे दो हो जाएगा, ठीक, मतलब अब टी बराबर कितना हो जाएगा, टी बराबर हो जाएगा दो। तो यानी कि देख लो अब यहाँ पर आपकी जो टी के तीनों टी की वैल्यू है वो सेम है, ठीक, इसलिए क्या है, संरेख है, तो ये आपका सिद्ध हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए चूंकि या फिर आप लिख दीजिए अतः, ठीक, तीनों यहाँ पर आपके क्या है, समीकरण एक से जो निकले वैल्यू हैं, समीकरण एक से टी का जो मान आया है, टी का जो वैल्यू है ये क्या है, सेम है, ठीक, सेम है, इसलिए इसलिए जो दिए गए दिए गए बिंदु हैं वो क्या है, संरेख है, ठीक। आई होप आप समझ गए होंगे।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.